Hello friends, welcome to Gurukul classes. जैसा आपको पता है कि हम यहाँ पे डिस्कस करने जा रहे हैं LEGAL APTITUDE के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को। जानते रहिएगा आप चाहे एलएलबी के स्टूडेंट हो या फिर BA-LLB के लिए आप एंट्रेंस देने जा रहे हैं, आप दोनों के लिए कॉमन मैटर है, जानते रहिएगा। तो चाहे आप एलएलबी हो या BA-LLB, आप दोनों के लिए सेम मैटर है, इसमें कोई चेंजेस नहीं होते हैं। और जानते रहिएगा ये हमारा पार्ट फोर है, इसलिए आइए यहाँ पे वन बाई वन एक एक क्वेश्चन को हम डिस्कस करना शुरू, शुरू करते हैं। उससे पहले जो भी थ्री पार्ट है उसको भी आप जरूर देखें अपनी preparation के लिए। आज हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय दंड संहिता की धारा 301 ए किससे संबंधित है? तो देखिए ऑप्शन ए में है हत्या से, ऑप्शन बी में है सदोष मानव वध से, ऑप्शन सी में है जहां अत्यधिक असावधानी से कार्य करते समय बिना इरादे के हत्या हो जाए, और ऑप्शन डी में है इनमें से कोई नहीं। तो जानते रहिएगा हमारा जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ, भारतीय दंड संहिता की धारा 301 का जो ए है जो संबंधित है वो संबंधित है जहां अत्यधिक असावधानी से कार्य करते समय बिना इरादे के हत्या हो जाए, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर जो हम सी होगा, हम सी नंबर को क्लिक कर देंगे। अगर बाकी बची हुई ऑप्शन की बात करें, जैसे देखिए ऑप्शन नंबर ए में है हत्या से। अगर ये बात करें कि कौन सी भारतीय दंड संहिता की धारा है जो हत्या से संबंधित है, तो जानते रहिएगा वो भारतीय दंड संहिता की धारा जो हत्या से संबंधित है वो है धारा 300। जानते रहिएगा धारा 300 में ये परिभाषित किया गया है कि किस किस कंडीशन में अगर किसी इंसान को कोई मारता है तो वो हत्या की कैटेगरी में आएगा। इतना याद रखिए, किसमें है, धारा 300 में, इतना याद रखिएगा। अब अगर बात करें ऑप्शन नंबर जो बी में है सदोष मानव वध, ये किस धारा से संबंधित है? तो जानते रहिएगा भारतीय दंड संहिता की धारा 304 में सदोष मानव वध का वर्णन किया गया है और इसमें दंड का प्रावधान भी किया गया है कि ऐसी कंडीशन अगर कोई करता है तो उसको दंड क्या मिलना चाहिए क्या नहीं, ये सारी चीजें मिलती हैं किसमें, धारा 304 में, इतना याद रखिएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, मिथ्या साक्ष्य देने के लिए भारतीय दंड संहिता की किस धारा में दंड की व्यवस्था है? अब देखिए जिनको नहीं पता है मिथ्या साक्ष्य का मतलब क्या होता है, मिथ्या का मतलब होता है झूठा और साक्ष्य का मतलब होता है सबूत। इसका मतलब अगर कोई इंसान मान लीजिए न्यायालय के सामने जाता है और झूठे सबूत वो पेश करता है और वो पकड़ा जाता है, तो पकड़े जाने के बाद जो उसके लिए जो दंड का जो प्रावधान है वो किस धारा में है? तो जानते रहिएगा मिथ्या साक्ष्य देने के लिए भारतीय दंड संहिता की जो जिस धारा में दंड का प्रावधान किया गया है वो है एक सौ तिरानवे। एक सौ तिरानवे देखिए है ऑप्शन नंबर डी में, तो हम डी नंबर को क्लिक कर देंगे। अब अगर बात करें कि 109 जो कि ऑप्शन नंबर ए में आया है, इसमें किस चीज का प्रावधान है, तो जानते रहिएगा भारतीय दंड संहिता की धारा 109 में अपराध के लिए उकसाने के लिए दंड का प्रावधान किया गया है। किसके में, धारा 109 में, इतना याद रखिए। और अगर बात करें कि एक सौ चौरानवे जो कि ऑप्शन नंबर बी में है, इसमें किसका प्रावधान है, तो जानते रहिएगा झूठा साक्ष्य प्रस्तुत करने के लिए इसमें भी दंड का प्रावधान किया गया है जो कि आजीवन कारावास है। तो जानते रहिएगा ये हमारा जो धारा है वो कौन सा है, एक सौ चौरानवे, इतना याद रखिएगा। अगर बात करें कि ऑप्शन नंबर जो सी में है एक में एक सौ बानवे में किस चीज़ का प्रावधान किया गया है, तो जानते रहिएगा धारा एक सौ बानवे में झूठा साक्ष्य प्रस्तुत करने के संबंध में ये भी है। अब किससे रिलेटेड है, अगर कोई बुक हो गया, मतलब कोई पुस्तक हो गई या अभिलेख हो गया या इलेक्ट्रॉनिक कोई मटेरियल हो गया, जैसे नेट पे जो भी चीज़ होती है, अगर उसके खिलाफ आप क्या करते हैं, झूठे सबूत एकत्रित करते हैं, जालसाजी करते हैं, इसका मतलब कि आप ये करते हैं कि ये लाइनें वहाँ से ली गई हैं और ये सारी जो, जो भी चीज़ें बुराइयाँ हैं ये उन, उस बुक में है या उस अभिलेख में है, वहाँ से आप लेकर आए हैं और ये सब झूठी बातें करते हैं, वहाँ ऐसी कोई बात नहीं है। तो आप जो ये झूठा जो जालसाज कर रहे हैं, जो जाली दस्तावेज तैयार कर रहे हैं उस बुक के खिलाफ या उस अभिलेख के खिलाफ या इलेक्ट्रॉनिक मटेरियल के खिलाफ, इसमें जो दंड का प्रावधान किया गया है इससे संबंधित वो किया गया है धारा एक सौ बानवे में, इतना याद रखिएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय दंड संहिता की किस धारा में सदोष अवरोध की परिभाषा दी गई है? अब जानते रहिएगा, जिनको नहीं पता कि ये सदोष अवरोध क्या होता है तो जानते रहिएगा सदोष का मतलब होता है गलत, गलत तरीके से और अवरोध का मतलब होता है किसी को रोकना। सपोज करिए अगर कोई कहीं जा रहा है या कोई काम करना चाह रहा है या कुछ भी कोई करना चाह रहा है और कोई इंसान उसको गलत तरीके से रोक रहा है उस काम को करने के लिए, उसको प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है, बार बार उसको वो चीज़ करने नहीं दे रहा है, तो ये जो, जो आता है, ये जो अपराध है, ये किस धारा में आता है, हमारा ये क्वेश्चन है, तो जानते रहिएगा भारतीय दंड संहिता की धारा जो तीन सौ उनतालीस है, इसमें सदोष अवरोध की परिभाषा दी गई है। अगर इंसान किस तरह से किसी को रोकेगा तब ये धारा लगेगी। इसका पूरा व्याख्यान किया गया है तीन सौ उनतालीस और तीन सौ उनतालीस देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो हम सी नंबर को क्लिक कर देंगे। अब अगर अदर ऑप्शन की बात करें, जैसे देखिए ऑप्शन नंबर ए में है धारा तीन सौ चौंतीस, तो जानते हैं धारा तीन सौ चौंतीस में ये व्याख्या की गई है अगर कोई इंसान किसी को जानबूझकर क्षति पहुंचाता है तो उसको क्षति पहुंचाने की जो दंड का प्रावधान है वो धारा तीन सौ चौंतीस में, इतना याद रखिएगा। और अगर बात करें ऑप्शन नंबर बी में जो आया है और धारा 335, इसमें किसका प्रावधान है, तो जानते रहिएगा अगर कोई भी इंसान किसी के उकसाने पर किसी दूसरे इंसान को चोटिल होने का वो कारण बन जाता है और वह यह भी नहीं सोचता कि इससे किसी और इंसान को भी चोट लग सकती है, तो ऐसे इंसान के लिए जो दंड का प्रावधान किया गया है वो किया गया है धारा 335 में, जो कि ऑप्शन नंबर बी में आया है, इतना याद रखिएगा। और अगर बात करें कि ऑप्शन नंबर जो डी में आया है धारा 348, ये किससे संबंधित है, तो जानते हैं अगर कोई इंसान आपकी इच्छा के विरुद्ध आपको रोकता है, किसके लिए, किसी बात को मनवाने के लिए आपको रोक के रखता है, या फिर कोई बात जबरदस्ती जानने के लिए अगर आपको एक जगह रोक के रखता है, या फिर कोई दस्तावेज या संपत्ति को लेने के लिए आपको जबरदस्ती आपको रोक के रखा हुआ है, तो ऐसे इंसान के लिए दंड का जो प्रावधान किया गया है वो किया गया है धारा 348 में, इतना याद रखिए, जो कि ऑप्शन नंबर डी में आया है। हमारा अगला क्वेश्चन है, आपराधिक षड्यंत्र की परिभाषा भारतीय दंड संहिता की किस धारा के अंतर्गत दी गई है? तो जानते रहिएगा आपराधिक षड्यंत्र की परिभाषा जो भारतीय दंड संहिता की धारा में जिसमें दी गई है वो धारा है 120 का ए या 120 का का भी आप कह सकते हैं। तो 120 का ए देखिए आया है ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारा जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इसलिए हम बी नंबर ऑप्शन को क्लिक कर देंगे।
हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा अपराध अपकृत्य एवं अपराध दोनों की श्रेणी में आता है? इसका मतलब कि ये कौन सा अपराध है, इनमें जो चार ऑप्शन बताए गए हैं जो अपकृत्य की भी कैटेगरी में आता है और अपराध की भी। अपकृत्य का मतलब समझ लीजिएगा हानि, दुष्कर्म या कुकर्म या फिर गलत कार्य होता है, इतना याद रखिएगा। देखिए ऑप्शन ए में है आक्रमण करना, ऑप्शन बी में है उपेक्षा में षड्यंत्र करना, ऑप्शन सी में है मान हानि एवं उपताप, उपताप का मतलब होता है पीड़ा या व्यथा, और ऑप्शन डी में है उपयुक्त सभी। तो जानते रहिएगा हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। तो जानते रहिएगा अपकृत्य एवं अपराध जो दोनों की कैटेगरी में जो आते हैं वो आक्रमण करना भी आता है, उपेक्षा में षड्यंत्र करना भी आता है, मान हानि एवं उपताप भी आता है, इसलिए हमारा जो ऑप्शन नंबर डी होगा हम डी नंबर को क्लिक कर देंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, अपकृत्य किस प्रकार का दोष है? तो देखिए ऑप्शन ए में है दीवानी, ऑप्शन बी में है आपराधिक, ऑप्शन सी में है संपत्ति और ऑप्शन डी में है उपयुक्त सभी। तो जानते रहिएगा अपकृत्य, पहले जान लेते हैं अपकृत्य का क्या मतलब होता है। अपकृत्य का मतलब होता है कि ऐसी क्षति, अगर कोई इंसान किसी को ऐसी क्षति पहुंचाता है जिसका वो भरपाई कर दे तो मैटर वहीं पे सुलझ जाएगा, उसके लिए उसको कारावास भेजने की जरूरत न पड़े, केवल उसका भरपाई वो कर दे और मैटर वहीं शांत हो जाएगा। तो ऐसे क्षति को हम बोलते हैं अपकृत्य। अभी कहें जो अपकृत्य है वो किस प्रकार का दोष है, तो जानते रहिएगा अपकृत्य जो होता है वो दीवानी दोष माना जाता है और दीवानी देखिए है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अब जानते रहिएगा जिनको अगर नहीं पता दीवानी क्या होता है, तो दीवानी में जानते रहिएगा दीवानी वाद, इसको इंग्लिश में आप कहते हैं सिविल डिस्प्यूट्स। जानते रहिएगा। अब इसमें होता क्या है कि किसी निजी या सार्वजनिक अधिकार के बारे में दो या दो से अधिक पक्षों के बीच जो वाद होता है, वाद मतलब जो लड़ाई झगड़े का जो माहौल बनता है या सिविल जो डिस्प्यूट्स बनता है, उसी को हम क्या बोलते हैं, उसी को सिविल सिविल डिस्प्यूट्स या दीवानी वाद कहते हैं, इतना याद रखिएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, दुष्प्रेरण के लिए कौन सा तत्व आवश्यक है? तो देखिए ऑप्शन ए में है किसी अपराध के लिए उकसाना, ऑप्शन बी में है अपराध करने के षड्यंत्र में शामिल करना, ऑप्शन सी में है आशय सहायता देना, आशय सहायता देना मतलब अपराध करने के उद्देश्य से किसी को सहायता प्रदान करना, और ऑप्शन डी में है उपयुक्त सभी तत्व। तो जानते रहिएगा हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी तत्व। जी हाँ, दुष्प्रेरण के लिए जो तत्व आवश्यक तो होता है वो तीनों ही हैं ऊपर के जो दिए गए हैं। किसी अपराध के लिए उकसाना भी होता है, अपराध करने के लिए षड्यंत्र में शामिल करना भी है, और अपराध की आशा से किसी का सहायता करना भी, ये तीनों ही कैटेगरी दुष्प्रेरण के तत्व माने जाते हैं। इसलिए हमारा जो ऑप्शन नंबर डी होगा उपरोक्त तो सभी, हम डी नंबर ऑप्शन को क्लिक कर देंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, ए ने जानबूझकर स्वेच्छापूर्वक बी को दोषपूर्ण हानि पहुंचाने के आशय से उसकी घड़ी को नदी में फेंक दिया, तो ए ने कौन सा अपराध किया? तो जानते रहेगा, अगर इसकी बात करें, देखिए ऑप्शन ए में है न्यास भंग करना, ऑप्शन बी में है रिष्टि अपराध और ऑप्शन सी में है अपकर्षण, ऑप्शन डी में है उपयुक्त में से कोई नहीं। तो जानते रहेगा इसका जो हमारा सही आंसर होगा, ये जो अपराध कहलाएगा ये कहलाएगा रिष्टि अपराध, और रिष्टि अपराध देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, तो हमारा बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा।
अब जानते हैं अगर बात करें न्यास भंग क्या होता है, थोड़ा सा इसके बारे में भी जान लेते हैं। तो जानते रहिएगा अगर न्यास भंग की अगर हम बात करते हैं तो जानते रहिएगा इसमें न्यास भंग का जो वर्णन मिलता है वो मिलता है धारा 405 में, और इसमें क्या है, आजीवन कारावास तक की सजा हो सकती है। इसमें होता क्या है तो जानते रहिएगा किसी और की संपत्ति को धोखे से अपना बना लेना या फिर धोखे से किसी और की संपत्ति का यूज खुद करना या दूसरों को यूज करने देना उसकी सहमति के बिना, उसको धोखे में रखते हुए, तो ऐसा जो अपराध होता है उसको हम बोलते हैं न्यास भंग करना। और इसका जो वर्णन मिलता है वो कहाँ मिलता है, धारा 405 में मिलता है, इतना याद रखिएगा। अगर बात करें अपकर्षण क्या होता है, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है, तो जानते रहिएगा अपकर्षण का मतलब होता है जबरदस्ती लेन करना, मतलब जबरदस्ती कोई चीज लेना या फिर जबरदस्ती ऐंठ लेना किसी चीज को, तो उसको हम बोलते हैं अपकर्षण, इतना याद रखिएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, ए बी के मकान में मेज पर रखी हुई एक अंगूठी पाता है, बी के आधिपत्य में रखी इस अंगूठी को ए बेईमानी से हटाता है, क्या ए ने कोई अपराध किया है? तो देखिए ऑप्शन ए में है भारतीय दंड संहिता की धारा 378 के अंतर्गत उसने चोरी की है, या फिर ऑप्शन बी भारतीय दंड संहिता की धारा 390 के अंतर्गत उसने लूट की है, या फिर ऑप्शन सी भारतीय दंड संहिता की धारा 405 के अंतर्गत न्यास भंग किया है उसने, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जानते रहिएगा हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा आंसर नंबर ए जो आया है, भारतीय दंड संहिता की धारा 378 के अंतर्गत उसने चोरी की है, इसलिए हमारा जो आंसर नंबर ए होगा हम ए नंबर को क्लिक कर देंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, व्यपहरण का अपराध किस आयु वर्ग से संबंधित है? तो अब देखिए यहाँ ऑप्शन पढ़ने से पहले सबसे पहले जान लेते हैं इसका मतलब क्या होता है। देखिए व्यपहरण, तो जानते रहिएगा दो चीजें होती हैं, एक होता है अपहरण और एक होता है व्यपहरण। तो जानते रहिएगा अब दोनों का इंग्लिश में भी मतलब समझ लीजिए। अपहरण को आप कहते हैं एबडक्शन, और ऑप्शन और जो व्यपहरण होता है उसको बोलते हैं एग्जैक्टली किडनैपिंग। किडनैपिंग आपने सुना भी होगा। तो किडनैपिंग को हिंदी जो होती है वो अपहरण नहीं होता बल्कि व्यपहरण होता है, इतना जानते रहिएगा। अच्छा, इन दोनों में अंतर क्या है? तो जानते रहिएगा किडनैपिंग या जो व्यपहरण होता है इसमें किसी भी 16 वर्ष से कम बालक या 18 वर्ष से कम बालिका को अगर कोई इंसान बहला कर, फुसला कर या फिर उसके सहमति से के साथ ही चाहे क्यों ना अपने साथ लेकर कहीं चला जाता है, गायब हो जाता है, और जानते रहिएगा बालक की जो आयु होगी वो 16 वर्ष से कम होनी चाहिए और गर्ल्स की जो होगी वो 18 वर्ष से कम अगर है तो चाहे वो बहला फुसला कर इंसान ले गया हो या फिर उसके सह-, सहमति से उसको लेकर गया हो, उसका उसका ले जाना वो किडनैपिंग कहलाएगा, व्यपहरण कहलाएगा, जानते रहिएगा। अगर बात करें अपहरण किसे कहते हैं, एबडक्शन, तो जानते रहिएगा किसी भी उम्र के इंसान को अगर कोई इंसान डरा कर, धमका कर, बल प्रयोग कर कर या धमकी देकर या कपटपूर्ण आचरण करके उसको अगर उसके बलपूर्वक उसको लेकर अपने साथ जाता है तो उसको आप बोलते हैं अपहरण। तो जानते रहिएगा, आपको क्लियर हो गया होगा अपहरण और व्यपहरण में क्या है। अपहरण में बल प्रयोग का किया जाता है किसी भी उम्र के इंसान के साथ। और व्यपहरण में क्या होता है, बहलाकर, फुसलाकर या उसके सहमति के साथ 16 वर्ष से कम आयु के बालक और 18 वर्ष से कम आयु की बालिका के को अगर कोई ले जाता है तो व्यपहरण कहलाता है। तो मे भी आपको ये क्लियर हो गया है। अब क्वेश्चन आइए देखते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि व्यपहरण का अपराध किस आयु वर्ग से संबंधित है? तो अभी आपको बताया गया कि व्यपहरण का जो अपराध संबंधित होता है वो 16 वर्ष से कम आयु के बालक के लिए होता है और 18 वर्ष से कम आयु की बालिका के लिए होता है। और ये देखिए आया है ऑप्शन नंबर बी में ही आ गया है, 16 वर्ष से कम आयु के बालक तथा 18 वर्ष से कम आयु की बालिका के लिए, इसलिए हमारा बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय दंड संहिता के किस धारा में राजद्रोह को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है? I repeat, भारतीय दंड संहिता की किस धारा में राजद्रोह को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है? तो जानते रहिएगा वो जो धारा है वो है धारा 142 का ए या फिर 142 का क भी आप कह सकते हैं। और देखिए आया है 142, देखिए आया है धारा 142 का ए जो आया है वो आया है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर होगा। जानते रहिएगा भारतीय दंड संहिता में वो जो धारा जिसमें राजद्रोह को दंडनीय अपराध घोषित किया गया है वो है धारा 142 का ए, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर ए को हम क्लिक कर देंगे। अगला क्वेश्चन है, बलवा के दोषी व्यक्ति को कितने वर्ष के कारावास से दंडित किया जा सकता है? तो देखिए ऑप्शन ए में है चार वर्ष की सजा, ऑप्शन बी में है दो वर्ष की सजा और ऑप्शन सी में है छह वर्ष की सजा और ऑप्शन डी में है पांच वर्ष की सजा। तो जानते रहिए अगर हम बात करें बलवा तो सबसे पहले बलवा क्या होता है ये जान लेते हैं। तो जानते रहिए दो प्रकार के यहाँ पे भी बताए गए हैं कि दो प्रकार के अपराध होते हैं, एक होता है दंगा और एक होता है बलवा। अब यहाँ दंगा का जो मतलब होता है दो या दो से अधिक व्यक्ति अगर सार्वजनिक संपत्ति को क्षति पहुंचाते हैं तो जानते रहिएगा उसको हम दंगा बोलते हैं। लेकिन अगर कम से कम पांच व्यक्ति हैं और वो सार्वजनिक संपत्ति के साथ साथ वो निजी संपत्ति को भी टारगेट करके उसको नष्ट करने की कोशिश कर रहे हैं तो उसको हम बलवा बोलते हैं, इतना जानते रहिएगा। और जानते रहिएगा बलवा की बात करें तो इसमें बलवा में अगर कोई इंसान सार्वजनिक संपत्ति के साथ साथ निजी संपत्ति को भी क्षति पहुंचा रहा है टारगेट करके, और ये जो होने चाहिए ग्रुप में आने चाहिए, कम से कम उनकी संख्या पांच होनी चाहिए। और जो सजा का प्रावधान इसमें किया गया है वो किया गया है तीन वर्ष के लिए, लेकिन तीन वर्ष देखिए यहाँ ऑप्शन में कहीं आया ही नहीं है, तो इस कंडीशन में तीन वर्ष चूंकि नहीं आया है तो हम मान लेंगे कि दो से तीन वर्ष उसको एक ओवरऑल फिगर मान लेंगे। तो इसलिए हमारा जो बी नंबर ऑप्शन होगा हम बी नंबर को क्लिक कर देंगे क्योंकि इसमें दो वर्ष दिया गया है। लेकिन हाँ, अगर ऑप्शन में तीन वर्ष आया होता तो हम तीन ही वर्ष को क्लिक करते हैं। तो जानते रहिएगा बलवा के दोषी को जो जितने वर्ष की जो सजा का जो प्रावधान है वो वर्ष जो है वो तीन वर्ष है, इतना याद रखिएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय दंड संहिता की किस धारा में सामान्य आशय के संबंध में प्रावधान दिया है? तो देखिए ऑप्शन ए में है धारा एक सौ सैंतालीस, ऑप्शन बी में है धारा एक सौ तिहत्तर, ऑप्शन सी में है धारा एक सौ अड़तालीस, ऑप्शन डी में है धारा चौंतीस। तो जानते रहिएगा हमारा जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी धारा चौंतीस, इसलिए हम ऑप्शन नंबर डी को क्लिक कर देंगे।
हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा महत्वपूर्ण वाद, वाद मतलब डिस्प्यूट्स जो है मानववध और हत्या के अंतर को स्पष्ट करता है। इसका मतलब वो कौन सी जो बहस है जिसमें हमें ये देखने को मिलता है, जो भी कोर्ट में बहस हुई थी उसमें ये देखने को मिलता है कि मानववध अलग होता है और हत्या जो होता है वो मानववध से थोड़ा अलग होता है। तो ये किस केस में देखने को मिला था? देखिए कुछ केसेस के नाम दिए गए हैं। देखिए ऑप्शन ए में है वीरेंद्र कुमार घोष बनाम एम्परर, ऑप्शन बी में है केसी मैथ्यू का वाद, ऑप्शन डी सी में है रेक्स बनाम गोविंदा और ऑप्शन डी में इनमें से कोई नहीं। तो जानते रहिएगा हमारा जो सही आंसर होगा वो है रेक्स बनाम गोविंदा, और रेक्स बनाम गोविंदा देखिए ऑप्शन नंबर सी में है तो हम सी नंबर को क्लिक कर देंगे। जानते रहिएगा ये रेक्स बनाम गोविंदा ये जो केस था इसी में ये बहुत ही क्लियरली देखने को मिला है कि मानव वध और हत्या में अंतर दिखाया गया है इस केस में, इतना याद रखिएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, चोरी के अपराध को गठित करने के लिए आवश्यक है ऐसी संपत्ति जो क्या होनी चाहिए? संपत्ति चल होनी चाहिए। चल का मतलब ऐसी संपत्ति जिसको एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाया जा सके, जैसे मोटर, मोटर वाहन हो गए या कोई मवेशी पालता है तो मवेशी हो गए। ऑप्शन बी में है अचल हो। अचल हो मतलब अचल संपत्ति। अचल संपत्ति का मतलब होता है एक ऐसी संपत्ति जिसको एक स्थान से दूसरे स्थान तक न ले जाया जा सके, जैसे घर हो गया, जमीन हो गया। और देखिए ऑप्शन सी में है चल या अचल दोनों हो या फिर उपयुक्त में कोई नहीं। तो जानते रहिएगा चोरी के आशय अपराध को गठित करने के लिए जो आवश्यक होता है वो होता है कि संपत्ति चाहे चल हो या अचल हो, दोनों पे ही ये अप्लाई किया जाता है। इसलिए हमारा जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर हमारा सी हो जाएगा, इसलिए हम सी नंबर को क्लिक कर देंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, डकैती के अपराध को कारित करने के लिए कम से कम कितने व्यक्ति होने चाहिए? तो देखो ऑप्शन ए में है दो या तीन, ऑप्शन बी में है चार से कम, ऑप्शन सी में है पांच और ऑप्शन डी में है दस से अधिक। तो जानते रहिएगा डकैती के अपराध को कारित करने के लिए कम से कम जो व्यक्तियों की जो संख्या होनी चाहिए वो होनी चाहिए पांच, और पांच आया है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारा सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, मानहानि भारतीय दंड संहिता की किस धारा में परिभाषित है? तो जानते रहिएगा मानहानि जो है ये भारतीय दंड संहिता की धारा चार सौ अट्ठानवे में जानते रहिएगा इसको परिभाषित किया गया है और चार सौ अट्ठानवे आया है देखिए ऑप्शन नंबर बी में, तो हमारा बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। हमारा अगला क्वेश्चन है, ए का वध करने के आशय से, मान लीजिए ए नाम का कोई इंसान है और ए का वध करने के उद्देश्य से या आशय से बी उस पर ऐसी परिस्थितियों में गोली चलाता है कि यदि ए की मृत्यु हो जाती है तो बी हत्या का दोषी होता है, तो बी जो है वो किस धारा के अंतर्गत उसको दंडित किया जाएगा? तो हमें वो धारा बताना है। तो जानते रहिएगा वो जो धारा है वो होगी भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ सात, और भारतीय दंड संहिता की धारा तीन सौ सात देखिए आया है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारा सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भयंकर अग्निकांड से गांव को बचाने के लिए ए नाम का इंसान कुछ मकानों को गिरा देता है और भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत ए ने कौन सा अपराध किया है। इसका मतलब अगर मान लीजिए भयंकर अग्निकांड हो गया है किसी गांव में और गांव के अन्य जो भी घर हैं उसको बचाने के लिए ए नाम का कोई इंसान आता है जो कि कुछ मकानों को गिरा देता है जिसमें आग लगी है, तो वो जो है भारतीय किस भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत ए को जो है कौन सा अपराध माना जाएगा, उसने कौन सा अपराध किया है। तो देखिए ऑप्शन ए में है धारा इक्यासी के अनुसार कार्य विधि का अपराध है, ऑप्शन बी धारा इक्यासी के अनुसार कोई अपराध नहीं है, ऑप्शन सी में है धारा अस्सी के अनुसार असावधानी का अपराध है और ऑप्शन डी में है धारा 80 के अनुसार कोई अपराध नहीं है। तो जानते रहिए हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, धारा इक्यासी के अनुसार कोई अपराध नहीं है। जानते रहिएगा इक्यासी, देखिए ऑप्शन नंबर देखिए डी में आया है और 80 के अनुसार कोई अपराध नहीं, लेकिन 80 नहीं बल्कि इक्यासी होना चाहिए। तो जानते रहिएगा भयानक जो अग्निकांड में गाँव को बचाने के लिए कोई ना, ए नाम का इंसान या कोई भी इंसान अगर कुछ मकानों को गिरा देता है किस लिए कि ताकि और, और भी जो घर है वो बच जाएं, तो जानते रहिएगा धारा इक्यासी के अनुसार वो कोई अपराध उसने नहीं किया है ये माना जाएगा। इसलिए हमारा जो बी नंबर आंसर होगा हम बी नंबर को क्लिक कर देंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी बात तथ्य की भूल से संबंधित है। तो देखिए ऑप्शन ए में है व्यक्ति कानून द्वारा उस कार्य को करने को बाध्य है, ऑप्शन बी में है व्यक्ति कानूनी रूप से बाध्य होने को के भ्रम में होता है, ऑप्शन सी में है मुख्य उद्देश्य कानून का पालन करना होता है, ऑप्शन डी में है उपयुक्त सभी। तो जानते रहिएगा निम्न में से क्वेश्चन कह रहा है निम्न में से कौन सी बात तथ्य की भूल से संबंधित है। तो जानते रहिएगा वो बात जो भूल से संबंधित है, तथ्य मतलब जो साक्ष्य है उसके भूल से जो संबंधित है, वो ये ऊपर के दिए गए तीनों ही ऑप्शन है। इसलिए हमारा जो ऑप्शन नंबर डी होगा हम डी नंबर को क्लिक कर देंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है धारा नब्बे के अनुसार कोई सहमति वैध सहमत नहीं है यदि वह। अब देखिए इसका मतलब क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है कि धारा जो है, जो हमारा जो भारतीय संविधान में जो धारा नब्बे है उसके अनुसार जो सहमति है, सहमति का मतलब क्या होता है, सहमति का मतलब होता है कि अगर कोई इंसान किसी को अलाउ कर रहा है, किसी को कुछ भी करने के लिए अपनी सहमति दे रहा है, तो कह रहे हैं वो सहमति वैध सहमति नहीं कहलाएगी अगर उस इंसान को डरा धमका कर उसकी सहमति ली जाए। उस अगर ये लगे कि अगर मैं मना कर दूंगा तो हो सकता है ये मेरा ये नुकसान कर दें या मुझे ये चोट पहुंचा दें, इस डर से अगर कोई इंसान अपनी सहमति देता है तो उस सहमति को वैध सहमति नहीं माना जाता। और किसके अनुसार नहीं माना जाता, धारा नब्बे के अनुसार, इतना याद रखिएगा। और ये देखिए आया है ऑप्शन नंबर बी में आया है कि किसी व्यक्ति द्वारा क्षति के भय के अधीन दी जाती है। अगर कोई इंसान अपनी सहमति देता है और किस लिए देता है, इस डर से देता है कि व्यक्ति द्वारा क्षति के भय से अगर वो देता है कि वो मुझे क्षति पहुंचा देगा, इसलिए अपनी वो सहमति दे देता है, तो ये जो सहमति है वो वैध सहमति नहीं मानी जाती। इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर जो बी होगा हम बी नंबर को क्लिक कर देंगे।
हमारा अगला क्वेश्चन है, ए, ए, ए नाम का कोई एक डॉक्टर है जो कि एक शल्य चिकित्सक जो है सद्भावना पूर्वक एक रोगी को सूचित करता है। ए नाम का कोई ये शल्य चिकित्सक है, डॉक्टर है, जो कि सद्भावना पूर्वक बहुत ही, बहुत ही क्या है उसके प्रति दया दिखाते हुए एक रोगी को यह बात बताता है कि उसकी राय में वह जीवित नहीं रह सकता। मतलब डॉक्टर कह रहा है कि मुझे नहीं लगता कि आपके पास बहुत ज़्यादा दिन का समय बचा हुआ है। तो और इस इस बात को जब वो रोगी सुनता है तो कह रहे हैं कि इस आघात के फलस्वरूप उस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है। तो कह रहे हैं जैसे डॉक्टर ने उसे बताया कि तुम आपकी जो है अब बहुत दिन आपकी एज नहीं बची हुई है, आपको ये प्रॉब्लम है या इतने दिन बाद आपकी डेथ हो जाएगी, तो इस बात को जैसे ही पेशेंट सुनता है, उसको पेशेंट को सुनते ही कुछ देर बाद उसको अटैक आ जाता है, जो भी रीजन से उसकी डेथ हो जाती है। तो एक क्वेश्चन ये है कि ए दोषी है या नहीं, जो डॉक्टर है वो दोषी कहा जाएगा या नहीं कहा जाएगा। तो जानते रहिएगा धारा तिरानवे के अनुसार दोषी नहीं है, कि उसे दोषी नहीं माना जाएगा। क्यों? क्योंकि सूचना व्यक्ति के फायदे के लिए तथा सद्भावना पूर्वक दी गई थी। और ये आया है ऑप्शन नंबर बी में, देखिए आया है धारा तिरानवे के अनुसार दोषी नहीं माना जाएगा उसे, क्योंकि सूचना व्यक्ति के फायदे के लिए तथा सद्भावना पूर्वक दी गई थी, इसलिए हमारा जो ऑप्शन नंबर बी होगा हम बी नंबर को ही क्लिक करेंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत एक शिशु को अपराध करने में सक्षम समझा गया है। देखिए ऑप्शन ए में क्या है, जब वह सात वर्ष की कम आयु का हो। ऑप्शन बी में है जब वह पूरा सात वर्ष का हो। ऑप्शन सी में है जब वह बारह वर्ष से कम आयु का हो। और ऑप्शन डी में है जब वह सात वर्ष से अधिक किंतु बारह वर्ष से कम आयु का हो। तो जानते हैं हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। जी हाँ, भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत एक शिशु को अपराध करने में सक्षम समझा जाता है। कब माना जाता है? जब वह सात वर्ष से अधिक किंतु बारह वर्ष से कम आयु का हो, इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर जो डी होगा हम डी नंबर को क्लिक कर देंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत तथ्य की भूल के बचाव के लिए क्या आवश्यक है? देखिए ऑप्शन ए में है वास्तविक भूल पर्याप्त है, ऑप्शन बी में है कार्य युक्त युक्त होना चाहिए, ऑप्शन सी में है कर्म युक्त युक्त एवं सद्भावना पूर्वक किया जाना चाहिए, और ऑप्शन डी में है उपयुक्त में उपरोक्त में से कोई नहीं। तो जानते रहिएगा भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत तथ्य की भूल के लिए जो बचाव के लिए जो आवश्यक है वो होता है कर्म युक्त युक्त एवं सद्भाव पूर्वक किया जाना चाहिए, और ये ऑप्शन नंबर देखिए सी में है कर्म युक्त युक्त एवं सद्भाव पूर्वक किया जाना चाहिए, इसलिए ऑप्शन नंबर हम सी को क्लिक कर देंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, एक अभियुक्त को भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ उनचास के अंतर्गत दंडित किया जा सकता है। कब किया जा सकता है? यदि, देखिए ऑप्शन में क्या दिया है, उसका दूसरे अभियुक्तों के साथ सामान्य आशय रहा हो। ऑप्शन बी आपराधिक कृत्य में उसकी सक्रिय उपस्थिति हो। ऑप्शन सी में है सामान्य उद्देश्य रखते हुए वह विधि विरुद्ध जमाव या उसके किसी सदस्य द्वारा सबके सामान्य उद्देश्य की परिपूर्ति में आपराधिक कृत्य करते समय उपस्थित रहा हो। और ऑप्शन डी उपयुक्त में से किसी भी स्थिति में। तो जानते रहेगा हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। जी हाँ, एक अभियुक्त को भारतीय दंड संहिता की धारा एक सौ के अंतर्गत दंडित किया जा सकता है यदि सामान्य उद्देश्य रखते हुए वह विधि विरुद्ध जमाओं या उसके किसी सदस्य द्वारा सबके सामान्य उद्देश्य की परिपूर्ति में आपराधिक कृत्य करते समय उपस्थित रहा हो। इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर जो सी होगा, हम सी नंबर को क्लिक कर देंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, जब तक अन्यथा उपबंधित न हो भारतीय दंड संहिता के अधीन जहां सहमति अपेक्षित है, सहमति वैध सहमति नहीं है यदि ऐसी सहमति दी गई है। अब देखिए, हो सकता है कुछ लोग कंफ्यूज हो गए होंगे ये क्या कह रहा है क्वेश्चन में, तो बहुत ही साधारण शब्दों में समझिए कि कह रहा है कि कोई भी इंसान, अगर कोई भी इंसान सहमति दे रहा है अपनी, तो उसकी सहमति सहमति नहीं मानी जाएगी। किस कंडीशन में नहीं मानी जाएगी? देखिए ऑप्शन ए में है 21 वर्ष से कम आयु के व्यक्ति द्वारा। अगर कोई इंसान 21 वर्ष से कम आयु का इंसान है और वो किसी चीज़ में अपनी सहमति दे रहा है तो उसकी सहमति सहमति नहीं मानी जाएगी। या फिर ऑप्शन डी बी में है 18 वर्ष से कम आयु के व्यक्ति द्वारा, ऑप्शन सी में है 7 वर्ष से कम आयु के व्यक्ति द्वारा, ऑप्शन डी में है 13 वर्ष की कम आयु के व्यक्ति द्वारा। तो जानते रहिएगा किसी भी इंसान की सहमति को सहमति नहीं माना जाता। कब नहीं माना जाता? अगर उसने अपनी सहमति दिया है, अगर वह 7 वर्ष से कम आयु के व्यक्ति है। इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा जो सी होगा, हम सी नंबर को क्लिक कर देंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, दुष्प्रेरण के लिए दुष्प्रेरण अपराध है, यह सीधे निगमनीय है। तो अब देखिए यहाँ दुष्प्रेरण का क्या मतलब होता है, जानते रहिएगा दुष्प्रेरण का मतलब होता है किसी बात के लिए किसी को उकसाना या फिर षड्यंत्र में एक या अधिक व्यक्ति को सम्मिलित किया जाना, तो इसको क्या बोलते हैं, दुष्प्रेरण बोलते हैं। तो क्वेश्चन कह रहा है दुष्प्रेरण के लिए दुष्प्रेरण अपराध है, यह सीधे निगमनीय है, तो किसके लिए है? देखिए ऑप्शन ए में है भारतीय दंड संहिता की धारा 107 से, ऑप्शन बी में है भारतीय दंड संहिता की धारा 108 से, ऑप्शन सी में भारतीय दंड संहिता की धारा 109 से और ऑप्शन डी में भारतीय दंड संहिता की धारा 110 से। तो जानते रहिएगा हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। तो जानते रहिएगा ऑप्शन नंबर बी जो है भारतीय दंड संहिता की धारा 108 से ये चीज लिया गया है, इसलिए हमारा जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर बी होगा। तो हम बी नंबर को क्लिक कर देंगे। हमारा अगला क्वेश्चन है, ए को एक बाघ उठाकर ले जाता है। इसका मतलब ए नाम का कोई इंसान है, उसको बाघ एक उठाकर ले जाता है। अब कह रहे हैं कि इस बात को जानते हुए कि यह संभावना है कि गोली ए को लग जाएगी और ए मर जाएगा, किंतु ए का वध न करने के आशय से, मतलब कोई इरादा नहीं था कि ए को मारना है और ये बहुत ये भावना रखते हुए कि उसको मारना नहीं है बल्कि उसको बचावना है, इस सद्भावना पूर्वक के साथ ए के लाभ के लिए बी उस पर, उस बाघ पर गोली चला देता है। इसका मतलब ए को बचाने के लिए बी इसलिए गोली चलाता है कि बाघ को मार देगा ताकि ए की जान बच जाए, लेकिन संजोग क्या होता है कि जिससे कि ए की मृत्यु हो जाती है। कह रहे हैं वो जब गोली चलाता है तो बाघ को लगने के बजाय वो ए नामक इंसान को लग जाती है और बाघ के मरने के बजाय वो ए नाम का इंसान मर जाता है या उसकी डेथ हो जाती है। तो क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन उसके लिए सही अब बैठेगा जिसने गोली चलाई है। देखिए ऑप्शन ए में आया है बी को व्यक्तिगत परिरक्षा का बचाव उपलब्ध होगा, ऑप्शन बी में है बी भारतीय दंड संहिता की धारा के अंतर्गत आवश्यकता का बचाव प्राप्त कर सकता है। ऑप्शन सी में है बी भारतीय दंड संहिता की धारा के अंतर्गत बिना सहमति के लिए गए कार्य से संबंधित विधि का लाभ प्राप्त कर सकता है। और ऑप्शन डी में है बी को कोई बचाव उपलब्ध नहीं होगा क्योंकि उसे ज्ञात था या ज्ञान था कि उसकी गोली से मृत्यु कारक घाव हो सकता है। तो जानते हैं हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, बी भारतीय दंड संहिता की धारा के अंतर्गत बिना सहमति के लिए गए कार्य से संबंधित विधि का लाभ प्राप्त कर सकता है। इसलिए हमारा ऑप्शन नंबर जो सी होगा, हम सी नंबर को क्लिक कर सकते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा कार्य दुष्प्रेरक है? तो देखिए ऑप्शन ए में है व्यक्ति द्वारा स्वेच्छा से किया गया कार्य, ऑप्शन बी में है अन्य व्यक्ति के सुझाव द्वारा किया गया कार्य, ऑप्शन सी में है सामान्य परियोजना के प्रवर्तन द्वारा कार्य, ऑप्शन डी में है उपरोक्त सभी। तो देखिए ऑप्शन कह रहा है कि निम्न में से कौन सा कार्य दुष्प्रेरक है? तो जानते रहिएगा हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, अन्य व्यक्ति के सुझाव द्वारा किया गया कार्य। इसका मतलब किसी दूसरे की बात को
अगर कोई इंसान, मान लीजिए अगर कोई इंसान किसी दूसरे इंसान को क्या करता है, उसका माइंड माइंड डाइवर्ट कर देता है किसी चीज़ के प्रति और उसके प्रति उसकी सोच बदल जाती है और वो जो काम करता है वो उस चीज़ के लिए हितकर नहीं होती है, तो ऐसी चीज़ें जो होती हैं उसको हम बोलते हैं दुष्प्रेरक, जो कि ऑप्शन नंबर बी में है कि अन्य व्यक्ति के सुझाव द्वारा किया गया कार्य, मतलब अपने माइंड से ना किया गया हो, तो उसको हम बोलते हैं दुष्प्रेरक, इसलिए ऑप्शन नंबर बी को हम क्लिक कर देंगे।
और आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, भारतीय दंड संहिता की धारा के अनुसार अवैध शब्द लागू होगा। तो कब लागू होगा? देखिए ऑप्शन ए में है जो विधि द्वारा प्रतिषिद्ध हो, ऑप्शन बी में है जो अपराध हो, ऑप्शन सी में है जो सिविल कार्यवाही के लिए आधार उत्पन्न करती हो, और ऑप्शन डी में है उपयुक्त सभी में। तो जानते रहिएगा हमारा जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, जो सिविल कार्यवाही के लिए आधार उत्पन्न करती हो, ऐसी कंडीशन में भारतीय दंड संहिता की धारा के अनुसार अवैध शब्द लागू हो जाएगा, इसलिए हमारा सी नंबर ऑप्शन को हम क्लिक कर देंगे। तो मे भी आपको यहाँ वन बाय वन सारे क्वेश्चन क्लियर हो रहे होंगे। अगर चीजें क्लियर हो रही हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। और हाँ, जानते रहिएगा चूंकि यहाँ पे देखिए यहाँ पे हिंदी के भी ऐसे ऐसे शब्द आते हैं जो कि चूंकि आपने पहले से सुने नहीं, इसलिए थोड़ी सी आपको प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है। आपको करना क्या, बार बार इन वर्ड को देखें, बार बार इन शब्दों को पढ़ें। जब बार बार आप पढ़ते रहेंगे तो इसका एक्चुअल मीनिंग जो होगा आपके माइंड में एकदम क्या हो जाएगा, छप सा जाएगा। तो चलिए आज कितने रखते हैं। Thank you very much for watching this video. Thank you.